नमस्कार दोस्तों, दोस्तों चीन के ही जुवान कुई, जो की एक प्रोफेसर हैं, उन्होंने चाइना डेली में एक रिपोर्ट परकासित की, इस रिपोर्ट में कहा गया है कि नेपाल आने वाले पांच और दस सालों में अमेरिका से फाइटर प्लेन खरीदेगा, दोस्तों, ही जुवान कुई ने अमरिका पे इलजाम लगाते हुए कहा कि अमेरिका साउथ एसिया के छोटे छोटे देशों को अपने पुराने फाइटर प्लेन बेचना चाहता है, उन्होंने हर देश की ब्याख्या अलग-अलग धंग से की, नेपाल की ब्याख्या उन्हों सीमा अतिकर्मन का भै दिखा रही है, अपनी जन्ता में भै पैदा कर रही है कि भारत और चिन नेपाल की सीमा का अतिकर्मन कर सकते हैं, और ये भै दिखा के बरतमान नेपाल सरकार अमरिका से हत्यारों का सोदा कर रही है, और कुछ हत्यारों के सोदे इसी प्रपोगेंडा के अंतरगत हुए हैं उनका दावा है कि नेपाल, बंगला देश, मालदीब, ब्रमा और भी साउत एसिया के छोटे-छोटे देशों पर अमेरिका अत्यदिक दबाव डाल रहा है जिसके तहट ये देश आने वाले पांच और दस साल के भीतर ही भीतर अमेरिका से फैटर प्ले लगाना सुरू कर रहा है ताकि अमेरिका की बंद होती हतियार इंडिस्ट्री में जान आ जाए हमारी राए जाने दोस्तों ही जुआन की ने जो कहा वो सही भी हो सकता है क्योंकि अमेरिका की हतियार इंडिस्ट्री जो है वो धीरे-धीरे बंद होती जा रही है इसलिए तो अमेरिका की हत्यार इंडिस्ट्री जो है वो चलेगी अमेरिका नेपाल को फाइटर प्लेन दे सकता है इसमें कोई संसे नहीं है बलही नेपाल के पास अगर फाइटर प्लेन लेने की छमता नहों तो भी अमेरिका दे सकता है रिन के तौर पर क्योंकि अमेरिका के पास में कई सालों से हत्यारों के बिसाल भंडार मौजूद हैं जो की नहीं बिक्रे हैं इसलिए अमेरिका रिन के तौर पे इन हत्यारों को छोटे छोटे देशों को दे सकता है ये रिपोर्ट भारतिय दैनिक जागरन में एक बार मैंने पड़ी भी थी लेकिन 21 जून को परकासित ही जूआन की की रिपोर्ट से साबित हो गया कि अमेरिका ऐसा करना चाहता है दोस्तों इसमें किसी परकार की कोई बुराई नहीं है क्योंकि आत्मरक्षा का अधिकार सबको होता है तो भविष्य में यहां संबव है कि नेपाल अमेरिका से फाइटर प्लेन खरीदे ऐसा हो सक करता है इसके चांस हैं धन्यवाद